कितने लोगों को LJ chart के बारे में पता है? अगर नहीं पता है तो नीचे कमेंट करना और ये वीडियो पूरा देखना, आपको LJ chart के बारे में पूरी जानकारी मैं देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों LJ chart क्या होता है, यानी कि इसको पूरा नाम होता है levey jennings charts. यह एक ऐसा ग्राफ होता है जिसके ऊपर जब आप क्वालिटी कंट्रोल परफॉर्म करते हो तो इसके ऊपर एक दृश्य सांकेतिक देने के लिए तैयार किया जाता है LJ chart को, कि जिससे हमको ये पता चल सके कि जो आप क्वालिटी कंट्रोल परफॉर्म करो लेबोरेटरी के अंदर वह ठीक तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, या उसमें कितनी गड़बड़ियाँ है। यानी कि बेसिकली सारे मिला के आप ये समझो कि क्वालिटी कंट्रोल जब आप करते हो तो एक LJ chart के द्वारा हम ये कंफर्म करते हैं कि हमारे लेबोरेटरी में जो क्वालिटी कंट्रोल प्रोसेस हो रहा है वह ठीक तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। क्योंकि इसमें क्या होता है कि सेंटर में एक लाइन होता है और उस लाइन के ऊपर और नीचे नीचे तीन तीन और लाइन होता है, और उस पे जैसे आप हार्ट बीट आप देखते हो ना, या जैसे आप ईसीजी का मशीन में ईसीजी का रिपोर्ट जैसे आप देखते होगे वैसे ही रेखाएँ यहाँ पे बनती है जब भी आप क्वालिटी कंट्रोल परफॉर्म करते हो। तो इसमें ये देखा जाता है कि ये कितने रेखा तक बाहर या अंदर जा रही है या ऊपर या नीचे जा रही है, और एक सीमित जगह तक इसकी जो रेखाएं जो ग्राफ बन रही है वो सही है कि नहीं है। क्योंकि इसमें क्या होता है कि नीचे और ऊपर होता है वन एस, टू एस और थ्री एस। तो चलिए मैं एक काम करता हूँ, आपको एक पिक के माध्यम से समझाने की कोशिश करता हूँ कि LJ chart क्या होता है और इस पे ये जो ग्राफ बने होते हैं इसका मतलब क्या होता है।
तो जैसे कि ये देख रहे हैं ये एक LJ charts है और इसमें आप देख रहे हो सबसे पहले दिया है levey jennings chart for lab test control data, यानी कि जब हम कोई भी टेस्ट अगर परफॉर्म करते हैं उससे पहले हमको क्यूसी लगाने की ज़रूरत पड़ती है मशीन को कि उस दिन का जो हमारा रिजल्ट होगा वह किस एवरेज से जाएगा, रिजल्ट ओके है कि नहीं है, ये हमको कंट्रोल से ही पता चलता है। तो ये एक नॉर्मल आप एलजे देख रहे हो जिससे कि एवरी डे का कंट्रोल का एवरेज बताता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो एवरेज 250 दिया हुआ है, यानी कि अगर किसी कंट्रोल का एक मीन 250 है तो उसका जो रिजल्ट होगा 250 के आसपास ही आएगा। तो मतलब कि वो ओके है, अगर रिजल्ट उस दिन का जो भी होता है वो करेक्ट माना जाएगा। तो ये एलजे होता है। एलजे में आप देखते हैं कि एक मीन होता है, उसके बाद से one S T, two S T, three S T तक होता है, जो कि टू एस टी तक एक्सेप्टेबल होता है। अगर थ्री एस टी कंट्रोल जाता है, यानी कि एक पर्टिकुलर रेंज से अगर ज़्यादा जाता है क्यूसी, तो वह आउट माना जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लोअर साइड में आप देखेंगे एल सी एल यानी कि 226.8 और फिर अपर साइड उसका होगा 273.2 और जो इसका मीन है वो 250 है। यानी कि अगर 273 से अगर ऊपर जाता है अगर क्यूसी हमारा तो भी आउट माना जाएगा, और 226 से अगर नीचे आता है तो भी आउट माना जाता है। ये एक प्लस और माइनस में होता है। तो ये एक नॉर्मल चार्ट्स है जिससे कि एवरी डे का क्यूसी हमारे मीन के आसपास है चल रहा है। लेकिन अगर मैं आपको और ऐसे LJ charts दिखाऊं जिसके आधार पे आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा, तो जो नेक्स्ट आप देख सकते हैं वो होता है कि अगर क्यूसी आपका जैसे यहाँ पर दिया है फिगर टू में कि वन टू एस, यानी कि वन टू एस क्या होता है क्यूसी में, यानी कि जब कभी भी आप क्यूसी लगाते हो तो मीन के बाद से एक पर्टिकुलर रेंज के एवरेज में अगर वह क्यूसी आता है तो उसको वन टू एस बोलते हैं। और वन टू एस में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा सी एल है या मीन है हमारा, उसके बाद one S minus one S minus two S minus three S, same इसी तरह प्लस भी होता है, plus one S plus two S plus three S. तो उस दिन का क्यूसी माइनस टू एस में गया है, तो अगर एक बार अगर क्यूसी हमारा टू एस में आता है तो वह एक्सेप्टेबल होता है, उसको वार्निंग माना जाता है। लेकिन अगर दो बार अगर टू एस आता है तो उसको हम रिजेक्ट कर देते हैं, यानी कि उस दिन का क्यूसी हमारा आउट जाता है और रिपीट रन करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि आपको मैं एक तीसरा पिक दिखाता हूँ। इस पिक में आप देख रहे हो ये यहाँ पे दिया है आर फोर एस, ये levey jennings charts का यानी कि ये एक रूल होता है जो क्यूसी के डाटा को उल्लंघन माना जाता है। अगर आर फोर एस आता है तो आर फोर एस कैसे मानोगे, यानी कि उस दिन का क्यूसी या दो बार आप क्यूसी लगाते हो तो एक बार प्लस में टू एस और एक बार माइनस में अगर टू एस आता है तो वह आर फोर एस जो रूल होता है उसका उल्लंघन माना जाता है। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये यहाँ पे दिया हुआ है, एक बार आया है टू एस और एक बार माइनस में भी आया है टू एस, यानी कि ये हो गया आर फोर एक्स। तो ऐसे में अगर आता है तो हमको एक्शन लेने की ज़रूरत पड़ती है, हमको चेक करने की ज़रूरत पड़ती है कि हमारा उस दिन का जो क्यूसी था वो डिटोरेज तो नहीं हुआ है, रिएजेंट ओपन किए हुए कितने दिन हो गया, क्यूसी प्रिपेयर किए हुए कितने दिन हो गया, ये सारी चीज़ें देख के और हमको रिपीट रन करने की ज़रूरत पड़ती है कुछ दिन का जो हमारा रिजल्ट है वो मीन पे आना चाहिए। उसके बाद से एक और आता है वन थ्री एस, यानी कि दोस्तों जब कोई भी अगर क्यूसी आप लगाते हो और वन थ्री एस अगर क्यूसी आया मतलब कि वो रिजेक्शन क्राइटेरिया होता है, यानी कि उस दिन आप कोई भी टेस्ट परफॉर्म नहीं कर सकते जब तक आपका क्यूसी ओके नहीं आता, यानी कि मीन पे नहीं आ जाता है, आप नहीं कर सकते। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं माइनस थ्री एस में आया है, या तो माइनस थ्री एस में जाए या प्लस थ्री एस में जाए। तो अगर थ्री एस आता है तो कोई भी लैब उस दिन रिजेक्ट नहीं, रिपोर्ट नहीं कर सकता, क्योंकि पेशेंट का जो रिजल्ट होगा वह बराबर नहीं आ सकता है। तो ये एक होता है वन थ्री एस जो कि रिजेक्शन रूल माना जाता है। फिर एक और रूल आता है levey jennings में, वो होता है टू टू एस। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये दो बार टू टू एस, एक बार टू टू एस आया है, एक बार और आया है, यानी कि टू टू एस आ चुका है। तो इसको हम बोलते हैं टू टू एस को मिला के फोर एस। तो ऐसे क्राइटेरिया में भी जब फोर एस अगर जाता है आउटलायर में हमारा क्यूसी, तो हमको इन करने की जरूरत पड़ती है। उस दिन में देखिए क्यूसी रन किया गया है और ये इन पे लाया गया है। तो ये होता है टू टू एस क्राइटेरिया, यानी कि प्लस में भी लगातार अगर आउट टू एस गया है या माइनस में भी लगातार अगर टू एस गया है तो उसको हम टू टू एस बोलते हैं। फिर हमारे पास आता है आर फोर एस, यानी कि आर इसको बोलते हैं फोर वन एस रूल बोलते हैं। और इसमें क्या होता है कि मीन से या अपर साइड में या लोअर साइड में कंटिन्यू अगर चार बार क्यू से अगर एक ही साइड में अगर आ रहा है, एक एवरेज के आसपास आ रहा है, तो उसको हम फोर वन एस रूल माना जाता है। तो इस कंडीशन में भी हमको कैलिब्रेट करने की ज़रूरत पड़ सकती है या हमारा क्यूसी या रिएजेंट चेक करने की ज़रूरत पड़ सकती है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा ये मीन है, इस मीन के ऊपर ही अपर साइड में यानी प्लस साइड में एक दो तीन और ये चार, चार बार आया हुआ है वन एस में, तो इसको हम फोर वन एस उल्लंघन मान सकते हैं। और नेक्स्ट आता है टेन एक्स। टेन एक्स का मतलब ये होता है कि मीन से अपर साइड में या लोअर साइड में अगर क्यूसी हमारा एक ही साइड में लगातार अगर दस बार अगर आ चुका है तो हम उसको टेन एक्स का लेवन जेली में टेन एक्स का उल्लंघन मान सकते हैं। जैसे देख सकते हैं आप, ये टोटल टेन काउंट है और फिर ग्यारहवां बार रन किया गया है तो ये मीन के अपर साइड में गया है, उसके पहले सारा का सारा ये लोअर साइड में यानी कि माइनस में दिया हुआ है। तो इस तरह से इसको हम बोलते हैं टेन एक्स। लेकिन बेसिकली जो लैब होते हैं दोस्तों वह ज़्यादातर आप देखोगे तो वहाँ पे टू एस, टू टू एस और वन थ्री एस, यही जो रूल होता है वो उसको फॉलो किया जाता है और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको एक एक लेवन चेली रूल्स के बारे में विस्तार से बताने की कोशिश करूँगा। तब तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।